नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे एक किलो दूध से टेस्टी टेस्टी बर्फ़ी। ना मावा, ना चाशनी, ना ही कोई और इंग्रेडिएंट, ना मिल्क पाउडर। बिल्कुल सिंपल तरीके से तीन चीज़ों से हम ये मिठाई बनाएँगे। दोस्तों, मिठाई बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाते हैं इस बर्फ़ी को। जैसे कि त्यौहार आने वाले हैं तो सबने अपने घर में तैयारी करके रखनी है मिठाई वगैरह रखने की। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने घर में ही मिठाई बना सकते हैं। आपको पता है कि हमने क्या सामान लिया है और कोई मिलावट भी आप नहीं करेंगे। तो बिना मिलावट के आप घर पर ही एक किलो दूध से इजी बर्फ़ी बनाएँ। तो बर्फ़ी बनाने के लिए मैंने ली है यहाँ पर कढ़ाई इस तरीके से, और मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ, जरा सा पाँच चार चम्मच डाल लिया मैंने पानी के। ये मैं इसलिए डाल रही हूँ ताकि मेरा दूध नीचे ना चिपके। अब मैं इसमें एक किलो दूध डाल लेती हूँ। आप थोड़ा थोड़ा करके भी डाल सकते हैं, जैसे यदि आपकी कढ़ाई छोटी है तो आप थोड़ा पहले डालें, थोड़ा बाद में डाल लें। अब इस दूध में से मैं थोड़ा सा दूध लूँगी। मैंने ये डाला है एक चम्मच एक कप में कॉर्नफ्लावर और इसमें चार से पाँच चम्मच मैं दूध के डाल लेती हूँ। आप दूध की जगह पानी भी डाल सकते थे। इस तरह से मिक्स करके मैं इसको साइड पे रख दूँगी। इसका मैं कब यूज़ करूँगी मैं अभी बताती हूँ। दोस्तों, इसको आप साइड पे रख दें और अपने दूध को उबाल आने दें, तब तक आप कोई और काम कर सकते हैं। दोस्तों, मेरा ये दूध उबाल आ चुका है, एक उबाल आ गया है इसमें। उबाल आने पर मैं इसमें डाल देती हूँ वही कॉर्नफ्लोर का घोल जो मैंने अभी बनाया था। तो मैंने इस तरीके से डाल दिया है और इसमें डाल देती हूँ मैं चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार ले लें। इसमें दोस्तों कोई मिल्क पाउडर यूज़ नहीं करना है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से मीठा डाल लें। यदि मैं इसमें मिल्क पाउडर मिलाती तो मैं मीठा कम करती, क्योंकि मिल्क पाउडर पहले ही मीठा होता है। मैं यहाँ ले रही हूँ दो कप चीनी। इस तरीके से मैंने चीनी डाल दी है। चीनी दोस्तों मैं पहले इसलिए ले रही हूँ ताकि मेरी ये बर्फ़ी बहुत ही अच्छी बने, एकदम से सेट हो जाए। और यदि आप चीनी इस टाइम पे डाल देते हैं ना तो आपका दूध बिल्कुल भी थल्ले में नहीं चिपकेगा, इसलिए मैंने चीनी पहले डाल दी है। आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी ले सकते हैं, कम या ज़्यादा। चीनी हम बाद में भी डाल सकते थे, लेकिन पहले मैं इसीलिए डाल रही हूँ क्योंकि इससे जो कढ़ाई वगैरह है उसमें दूध नहीं चिपकेगा नीचे, इसलिए मैंने चीनी पहले ली है। तो चीनी को आप घोल लीजिए और इसको अच्छे से उबाल दे लीजिए। अभी तो आप फ्लेम इसकी हाई करके रखें। जैसे ही आपका दूध गाढ़ा सा होने लगे तो आपने गैस को मीडियम रख देना है। कॉर्नफ्लोर का जो हमने घोल डाला है इसमें, उसको डालकर दूध हमारा गाढ़ा सा होने लगेगा। दोस्तों, मैं इसमें कोई मलाई वगैरह यूज नहीं कर रही हूँ। मैं सिर्फ एक किलो दूध से ये मिठाई बनाऊंगी, वो भी टेस्टी टेस्टी। तो इस तरीके से उबाल आते आते ये मेरा दूध कम सा होने लगा है। आपने इसको चलाते रहना है, साथ साथ आप दूसरा काम भी कर सकते हैं जब तक कि ये गाढ़ा सा ना हो जाए। तो इस तरीके से मैंने चलाती रही हूँ और गाढ़ा सा मेरा पेस्ट सा हो गया है। अब मैं इसमें डाल लेती हूँ एक चम्मच इलायची पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो ना डालें, चाहे तो इसमें केसर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा चीज़ों का आज यूज़ नहीं कर रही हूँ। ओनली मैंने इसमें फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाला है। तो आप भी इस तरीके से डाल सकते हैं या आपके पास नहीं है तो रहने दें। अगर डालना चाहते हैं इलायची पाउडर और आपके पास इलायची पाउडर भी नहीं है तो आपने क्या करना है, इलायची लेनी है, इलायची को कूट ले अच्छे से या मिक्सी जार में पीस ले तो आपका पाउडर इजीली घर पर बन जाएगा। तो इस तरीके से मैंने डाल लिया है और इसको मिक्स करते जाना है। दोस्तों, आपने इसको केयरफुली बनाना है क्योंकि इसमें से छींटे बहुत निकलती हैं तो वो आपकी बाजू हाथ वगैरह को जला सकती है, इसलिए आपने केयरफुली बनानी है ये मिठाई। अब मैं इसमें एक चम्मच घी का डाल रही हूँ ताकि ये मेरी और भी ज़्यादा अच्छी मिठाई बने। तो मैं फिर से मिला लेती हूँ इसको, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो दोस्तों, आपने इसको तब तक चलाते रहना है जब तक कि ये इस तरह से गाढ़ा सा पेस्ट ना बन जाए इस तरीके से। अब आपको पता कैसे चलेगा कि मेरी Barfi कब जमेगी कब नहीं जमेगी? तो आपने क्या करना है, स्पैचुला से थोड़ा सा इसमें से पोर्शन लेना है और एक प्लेट वगैरह में डालकर देख लेना है। जैसे कि अभी तो ये गरम है, गरम पर तो हम हाथ नहीं लगा पाएंगे, तो आपने इस तरह से कटोरी में डाल लेना है और जब ये हाथ लग जाए इसको तब आपने इसकी गोली सी बनाकर देख लेनी है। अगर चिपकती है हाथ पर तो समझो अभी हमने और थोड़ा सा पकाना है इसको, और अगर नहीं चिपकी तो समझो आपका बैटर ये तैयार है मिठाई बनाने के लिए। तो इस तरह से आपने देख लेना है। और ये मेरी अभी रेडी नहीं हुई है अच्छे से, अभी मेरे हाथ पर चिपक रही है, तो मैं इसको थोड़ा सा और पका लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैं इसको गोली सी बनाकर दिखा रही हूँ। अब ये नहीं चिपक रही है, समझो मेरी रेडी है Barfi जमाने के लिए मेरा ये डो तैयार है। ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रही, ये देखिए अच्छे से बन गई है। बस इसी स्टेज पर आपने गैस बंद कर देनी है और इसको चलाते रहना है, क्योंकि नीचे ये थोड़ा और गाढ़ा सा बनता जाएगा, क्योंकि हमारी जो कढ़ाई है वो गर्म है, इसलिए आपने थोड़ी देर और चलाना है गैस बंद करके भी। और गैस बंद करके इसको थोड़ा सा रख देते हैं पाँच मिनट के लिए, जब तक कि इसको हाथ लगे। जैसे कि अभी ये बहुत गर्म है, हाथ जल सकता है, तो इसको पाँच मिनट रेस्ट होने देते हैं। इस तरह बनाकर रख देते हैं इसको पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद ये देखिए दोस्तों, मेरी थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है, इस पर थोड़ा सा हाथ लग रहा है। और आपने क्या करना है, एक प्लेट वगैरह लेनी है, ग्रीस कर लेनी है। मैं यहाँ उल्टी ट्रे पर इसको जमाऊंगी और मैंने लिया है यहाँ पेपर। आपके पास पेपर नहीं है तो सीधी प्लेट में भी डाल सकते हैं इसको, बस आपने घी से ग्रीस कर लेना है पहले, ये बात ध्यान रखें। तो इस तरीके से मैंने सारा मटेरियल इसमें डाल लिया है ऊपर और इसको सेट कर देना है जैसे मैं कर रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर दें। और ऊपर से मैं लगा देती हूँ इस पर सिल्वर पेपर। इसको लगाकर दोस्तों स्वीट की जो सुंदरता है वो इतनी बढ़ जाती है कि देखकर ही खाने का मन करता है। बच्चे नहीं रुक पाते ऐसी स्वीट को देखकर। और मैं ऊपर से लगा लेती हूँ पिस्ता। पिस्ता वगैरह पहले ही आप ग्रेट करके रखें। आप यहाँ बादाम भी लगा सकते हैं, कोई भी ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं। तो इस तरीके से आपने पिस्ता लगा लेना है और इसको थोड़ा थोड़ा सा दबा देते हैं ताकि इसमें अच्छे से सेट हो जाए ये। और इसको जमने के लिए दोस्तों चार से पाँच घंटे रख सकते हैं आप। वैसे तो ये एक घंटे में ही सेट हो जाएगी। आप फ्रिज में रखें चाहे बाहर रखें, बाहर ही आपकी ये सेट हो जाएगी अच्छे से। क्योंकि अगर हम बर्फ़ी को फ्रिज में रखते हैं ना तो इतना टेस्ट नहीं आता, वो थोड़ी सी टाइट सी हो जाती है। तो आप इसको बाहर भी छोड़ सकते हैं। एक दो घंटे में वैसे ये सेट हो जाएगी। जो हलवाई लोग होते हैं वो कम से कम आठ नौ घंटे रखते हैं इसको बनाकर। घर में तो सभी को जल्दी पड़ी रहती है कि हमें कब मिठाई मिलेगी, बनी नहीं कि पहले उसकी डिमांड शुरू हो जाती है। तो इस तरीके से मैंने ये रख दिया था। दो घंटे के बाद मैं इसको देख रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, मेरी सेट हो चुकी है अच्छे से। मैं इसका पेपर निकाल लेती हूँ नीचे से। ये मैंने पेपर निकाल लिया है और दोबारा से उसी ट्रे पर रख देती हूँ। आप चाहे तो किसी और बर्तन में निकाल सकते हैं इसको। अब इसकी साइड में कट कर लेती हूँ, या फिर आप ऐसे ही इसको कट कर सकते हैं अपनी चॉइस के अनुसार, जैसे आप पीसीज करना चाहते हैं। मैं साइडें कट कर लेती हूँ और ये जो साइडें काट कर हमने रखी है इनको भी आपने खा लेना है, फेंकना नहीं है। इस तरीके से मैं थोड़े मोटे मोटे पीस कर रही हूँ स्क्वेयर में। ये देखिए दोस्तों, काटते हुए पता लग रहा है कि मेरी बर्फ़ी कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने ये बर्फ़ी बना ली है। आप भी इस तरीके से अपने घर पर बर्फ़ी बनाएं, जैसे कि त्यौहार आने वाले हैं और किसी भी त्यौहार पर आप बिल्कुल कम खर्चे पर घर में बना सकते हैं इस मिठाई को। बिल्कुल कम खर्चे पर आपके घर में ही बन जाएगी और आपको पता होगा कि मैंने इसमें क्या-क्या डाला है। कोई मिलावट की कोई गुंजाइश ही नहीं रहेगी अगर आप इसको घर पर बनाएंगे। तो देखा दोस्तों कितना आसान तरीका है। 20 मिनट में आपकी बर्फ़ी आराम से बन जाएगी। बस 20 मिनट आपने निकालने हैं अपने पूरे दिन में से और 20 मिनट में ये घर की बर्फ़ी तैयार है फटाफट से। बच्चे बहुत ही खुश हो जाएंगे इसको खाकर। तो देर किस बात की है दोस्तों, आप भी आज ही एक किलो दूध से ये बर्फ़ी बनाएं और इंजॉय करें। बाहर से आपको लाने की कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और शुद्ध बर्फ़ी आप खाएंगे। किसी भी त्यौहार पर आप बना सकते हैं इसको, दिवाली पे बना सकते हैं, रक्षाबंधन पे बनाएं, जन्माष्टमी पे बनाएं या किसी का बर्थडे हो तब भी आप इजीली बना सकते हैं। सिर्फ 20 मिनट में बनाना आसान है। जैसे जैसे मैंने आपको बताया है वैसे वैसे आप करते जाइए और आपकी मिठाई तैयार है फटाफट से। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।